नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल Diligent Academy में स्वागत करता हूं। आज हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, pipe & Cistern. हम लोग पूरे pipe & Cistern के अंदर वही कंसेप्ट यूज करने वाले हैं जो हम लोगों ने टाइम एंड वर्क के अंदर यूज किया था। आज के क्लास में हम लोग pipe & Cistern के ऊपर कुछ बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन दिया कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है जबकि पाइप बी टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है। जब दोनों पाइप एक साथ काम करे तब टंकी कितने देर में भरेगी। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पाइप ए जो है टंकी को 12 घंटा में भर सकता है और पाइप बी जो है टंकी को, उसी टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है। यानी ए जो है पॉजिटिव वर्क कर रहा है और बी क्या कर रहा है, निगेटिव वर्क कर रहा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले टंकी की धारिता मानेंगे। टंकी की धारिता मानने के लिए हम क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है, समय क्या दिया हुआ है कि ए जो है 12 घंटा में भर रहा है और बी 15 घंटा में खाली कर रहा है। जो हमारा समय दिया हुआ है हम इस समय का एलसीएम निकालेंगे, यानी 12 और 15 का हम एलसीएम निकालेंगे। 12 और 15 का एलसीएम हमारा कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। यानी हम टंकी की धारिता को मान लेंगे कि टंकी की धारिता जो है 60 यूनिट है। देखिए टंकी की धारिता कितना है, 60 यूनिट है। 60 यूनिट धारिता वाले टंकी को जब पाइप ए भर रहा है तो कितना समय लगा रहा है, 12 घंटा का। और 60 यूनिट धारिता वाले टंकी को जब पाइप बी खाली कर रहा है तो कितना समय लगा रहा है, 15 घंटा का। बी क्या कर रहा है, निगेटिव वर्क यानी खाली कर रहा है, तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए पाइप ए जो है 60 लीटर 60 यूनिट पानी कितने देर में भर रहा है, 12 घंटा में। तो एक घंटा में कितना पा-, यूनिट पानी भर रहा होगा, एक घंटा में अगर 12 घंटा में 60 यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भरेगा, 5 यूनिट। यानी ए का इफिशियंसी हमारा निकल के आ गया कि 5 यूनिट है। और बी जो है 15 घंटा में अगर 60 यूनिट पानी खाली कर रहा है तो एक घंटा में कितना खाली कर रहा होगा, 4 यूनिट। यानी यहां से हमारा ये निकल के आ गया कि बी का इफिशियंसी क्या है, माइनस का 4, क्योंकि ये खाली कर रहा है, निगेटिव काम कर रहा है, तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दोनों पाइप को एक साथ अगर काम कराया जाए, यानी पाइप ए और पाइप बी दोनों एक साथ काम करे तो टंकी कितने देर में भर जाएगी। देखिए टंकी कितनी यूनिट के है, टंकी 60 यूनिट धारिता की है। टंकी जो है 60 यूनिट धारिता की है, यानी टंकी के अंदर 60 यूनिट पानी हमें भरना है। और ए जो है एक घंटे में 5 यूनिट पानी भर रहा है और बी एक घंटे में क्या कर रहा है, 4 यूनिट पानी खाली कर रहा है। यानी अगर दोनों को एक साथ अगर हम खोलेंगे तो एक घंटा में कितना यूनिट पानी भर जाएगा, ए 5 यूनिट पानी भरेगा और बी क्या करेगा, उसमें से 4 यूनिट खाली कर देगा, यानी पूरे एक घंटा में 1 यूनिट पानी भर पाएगा।
अगर दोनों को एक साथ काम कराएंगे तो। अब टंकी की धारिता कितना है? टंकी की धारिता जो है 60 यूनिट है और एक घंटे में एक यूनिट पानी भर रहा है, यानी हमारा यहाँ से समय निकल के आ जाएगा कि दोनों को एक साथ अगर काम कराया जाए तो कितना समय लग जाएगा? 60 घंटा का समय लग जाएगा। कितना समय लग जाएगा? 60 घंटा का। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया? 60 घंटा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया था? हमें क्वेश्चन में दिया था कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है, जबकि पाइप बी टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है। जब दोनों पाइप एक साथ काम करें तब टंकी कितने देर में भरेगी? हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि पाइप ए जो है 12 घंटा में टंकी को भर सकता है और पाइप बी टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है। तो जो हमारा समय दिया हुआ है, हम सबसे पहले टंकी की धारिता मानेंगे। टंकी की धारिता मानने के लिए जो हमारा समय दिया हुआ है, हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। हमारा समय क्या दिया हुआ है? 12 घंटा और 15 घंटा। 12 और 15 का एलसीएम कितना हो जाएगा? 60 हो जाएगा। यानी हम उस टंकी की धारिता मान लेंगे कि 60 यूनिट धारिता वाली टंकी है, यानी टंकी की धारिता कितना हो गई? 60 यूनिट। और जब ए 60 यूनिट धारिता वाले टंकी को भर रहा है तो कितना समय ले रहा है? 12 घंटा का। और जब बी इस 60 यूनिट धारिता वाले टंकी को खाली कर रहा है तो कितना समय ले रहा है? 15 घंटा का। अब देखिए ए जो है 60 यूनिट पानी 12 घंटा में भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा? 5 यूनिट। यानी यहां से निकल के आ गया ए का क्षमता 5 यूनिट। और बी जो है 15 घंटा में 60 यूनिट पानी खाली कर रहा है तो एक घंटा में कितना खाली कर रहा होगा? 4 यूनिट। यानी यहाँ से बी का इफिशियंसी निकल के आ गया 4 यूनिट। और बी जो है निगेटिव काम कर रहा है तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब हमसे क्वेश्चन में बोल रहा था कि दोनों पाइप को अगर एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। अब देखिए ए जो है एक घंटा में 5 यूनिट पानी भर पाएगा और बी क्या करेगा, उस 5 यूनिट में से 4 यूनिट पानी खाली कर देगा एक घंटा में। यानी पूरे एक घंटा में टंकी के अंदर कितना पानी जा पाएगा? 1 यूनिट। और टंकी की धारिता कितना है? टंकी की धारिता जो है वो 60 यूनिट है। अगर दोनों को एक साथ हम खाली, दोनों को एक साथ अगर हम काम कराएंगे, 60 यूनिट पानी हमें भरना है और एक घंटा में कितना जा पा रहा है? 1 यूनिट। यानी यहाँ से हमारा समय निकल के आ जाएगा कि समय कितना लगेगा, समय हमारा लग जाएगा 60 घंटा। यानी दोनों पाइप को ए और बी को एक साथ अगर खोल दिया जाए तो टंकी 60 घंटा में पूरी भर जाएगी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण वह 30 घंटे में भरी जाती है, तो छेद अकेले टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पाइप ए जो है किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण, यानी हम छेद को मान लेते हैं कि पाइप बी है जो टंकी को खाली कर रही है, यानी अगर छेद होने के कारण टंकी कितने देर में भर रही है, 30 घंटे में, यानी ए और प्लस बी से अगर साथ में काम करा रहे हैं तो टंकी 30 घंटे में भर रही है। और बी कैसा काम कर रहा है, निगेटिव काम, यानी पानी को टंकी से बाहर कर रहा है, निगेटिव काम कर रहा है। तो देखिए हमसे क्या पूछ रहा है कि छेद अकेले टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है, यानी पाइप बी उस टंकी को अकेले कितने देर में खाली कर सकता है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ है हम समय का एलसीएम निकालेंगे और जो हमारा एलसीएम निकल के आएगा हम उस एलसीएम को मान लेंगे टंकी की धारिता। तो हम सबसे पहले एलसीएम निकालेंगे। देखिए हमारा समय क्या दिया हुआ है, समय दिया हुआ है बारह घंटा, दूसरा समय क्या दिया हुआ है तीस घंटा। बारह और तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा, बारह और तीस का हमारा एलसीएम हो जाएगा साठ। यानी हम टंकी की धारिता मान लेंगे कि टंकी की धारिता कितना है, साठ यूनिट है। टंकी की धारिता कितना है, साठ यूनिट है। यानी साठ यूनिट धारिता वाले टंकी को जब ए भरता है तो कितना समय ले रहा है, बारह घंटा का। और जब ए के साथ छेद भी काम कर रहा है, यानी ए के साथ हम छेद को बी मान ले रहे हैं, यानी ए और प्लस बी साथ में काम कर रहे हैं, तो टंकी कितने देर में भरी जा रही है, तीस घंटे में। तो देखिए अगर पाइप ए जो है बारह घंटा में अगर साठ यूनिट पानी टंकी के अंदर भर सकता है तो एक घंटा में कितना भरेगा, एक घंटा में पाँच यूनिट भरेगा। यानी हमारा यहाँ से पता चला कि ए का इफिशियंसी कितना है, पाँच यूनिट है। और ए प्लस बी जो है तीस घंटे में अगर साठ यूनिट पानी भर सकते हैं तो एक घंटा में कितना भरेंगे, एक घंटा में दो यूनिट। यानी ए प्लस बी का इफिशियंसी क्या पता चला, दो यूनिट। ए का इफिशियंसी पाँच यूनिट है और ए प्लस बी का इफिशियंसी कितना है, दो यूनिट है। तो यहाँ से हमें क्या पता चलेगा कि बी का इफिशियंसी कितना होगा। ए जो है एक घंटा में पानी पाँच यूनिट भर रहा है और ए प्लस बी दोनों अगर साथ में काम कर रहे हैं तो दो ही यूनिट पानी भरा जा रहा है टंकी में। यानी इसका मतलब कि बी जो है इस पाँच यूनिट में से तीन यूनिट खाली कर रहा है। यानी बी का इफिशियंसी कितना निकल के आ गया, बी का जो इफिशियंसी आ गया तीन यूनिट, और तीन यूनिट बी जो है निगेटिव काम कर रहा है तो इसके सामने हम निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। यानी बी हर घंटे में तीन यूनिट पानी खाली कर रहा है। तो हमसे क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है कि अगर छेद अकेले टंकी को खाली करे तो कितने देर में खाली करेगा। तो देखिए टंकी की धारिता कितना है, टंकी की धारिता जो है वो साठ यूनिट है। टंकी की धारिता कितना है, साठ यूनिट है। टंकी की धारिता साठ यूनिट है और बी जो है एक घंटे में कितना पानी खाली कर रहा है, तीन यूनिट। एक घंटे में कितना पानी खाली कर रहा है, तीन यूनिट। तो साठ यूनिट पानी खाली करने में कितना समय लगेगा, यहां से हमारा निकल के आ जाएगा। हम इस साठ को तीन से काटेंगे, हमारा आंसर कितना हो जाएगा, बीस घंटा।
यानी छेद अकेले उस टंकी को कितना देर में खाली कर सकता है? 20 घंटे में खाली कर सकता है। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं, हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था। पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटे में भर सकता है, परंतु टंकी में छेद होने के कारण वह 30 घंटे में भरी जाती है। तो छेद अकेले टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है? हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटे में भर सकता है, लेकिन टंकी में छेद होने के कारण टंकी 30 घंटा में भरी जाती है। तो हम छेद को मान लेते हैं पाइप बी, यानी वो पाइप बी कैसा है? निगेटिव काम करने वाला, टंकी से पानी को बाहर कर रहा है, यानी निगेटिव काम कर रहा है, यानी ए प्लस बी को अगर साथ में काम करा रहे हैं तो 30 घंटे का समय लग रहा है। तो हमसे पूछ रहा है कि छेद अकेले टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है, यानी पाइप बी टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। जो हमारा एलसीएम निकल के आएगा हम टंकी की धारिता मान लेंगे। देखिए अब यहाँ हमारा समय क्या दिया हुआ है, 12 घंटा और 30 घंटा। 12 और 30 का एलसीएम कितना होता है, 60 होता है। यानी हम टंकी की धारिता मान लेते हैं कि टंकी की जो धारिता है वो 60 यूनिट है। अब देखिए 60 यूनिट पानी को भरने में ए को कितना समय लग जा रहा है, 12 घंटा का, और ए प्लस बी यानी ए के साथ अगर छेद भी काम कर रहा है तो कितना का समय लग रहा है, 30 घंटे का समय लग रहा है। देखिए ए जो है 12 घंटा में अगर 60 यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, 5 यूनिट, यानी ए का इफिशियंसी निकल के आ गया 5 यूनिट। अब देखिए ए प्लस बी जो है 30 घंटा में अगर 60 यूनिट पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, 2 यूनिट, यानी ए प्लस बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, 2 यूनिट। अब देखिए ए का इफिशियंसी 5 यूनिट है और ए प्लस बी का इफिशियंसी कितना है, 2 यूनिट है। ए जो है अकेले 5 यूनिट पानी एक घंटे में भर सकता है, लेकिन ए प्लस बी अगर दोनों साथ में काम कर रहे हैं तो एक घंटा में कितना पानी भर रहा है, 2 यूनिट ही पानी भर रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ए के द्वारा अगर 5 यूनिट पानी भरा गया, उसमें से बी के द्वारा 3 यूनिट पानी बाहर किया गया, यानी बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, एक घंटे में बी जो है 3 यूनिट पानी बाहर निकाल रहा है। बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, 3 यूनिट। अब बी जो है निगेटिव काम कर रहा है तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा था कि छेद अकेले टंकी को कितने देर में खाली कर सकता है। टंकी की धारिता कितना है, 60 यूनिट है, और एक घंटे में छेद जो है 3 यूनिट पानी बाहर कर रहा है, तो 60 यूनिट पानी बाहर करने में कितना समय लगेगा, हम इस 60 को 3 से भाग देंगे, हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 20 घंटा। यानी छेद अकेले टंकी से पानी अगर बाहर करेगा तो पूरे टंकी को खाली करने में कितना समय लग जाएगा, 20 घंटे का समय लग जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया हुआ है कि एक पाइप किसी टंकी को 10 घंटा में भर सकता है और दूसरा पाइप उस टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है, तो दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक पाइप किसी टंकी को 10 घंटा में भर सकता है और उसी टंकी को दूसरा पाइप 15 घंटा में खाली कर सकता है। तो हमसे पूछ रहा है कि अगर दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे, यानी 10 और 15 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 10 और 15 का एलसीएम हमारा कितना हो जाएगा, 30 हो जाएगा। यानी हम टंकी की धारिता को मान लेंगे कि टंकी की जो धारिता है, टंकी की धारिता कितना है, 30 यूनिट है। हम ये मान लेंगे कि टंकी की जो धारिता है वो 30 यूनिट है। अब देखिए पाइप ए जो है, हमने मान लिया पहले पाइप को पाइप ए, यानी पाइप ए टंकी के अंदर 10 घंटा में 30 यूनिट पानी भर पा रहा है, 10 घंटा में। और पाइप बी यानी दूसरे पाइप को हमने बी मान लिया, पाइप बी जो है 15 घंटा में 30 यूनिट पानी खाली कर पा रहा है। ये निगेटिव काम कर रहा है तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए ए जो है 10 घंटा में 30 यूनिट पानी भर पा रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा, 3 यूनिट, यानी ए का इफिशियंसी यहां से निकल के आ गया 3 यूनिट। और बी जो है 15 घंटा में 30 यूनिट पानी खाली कर रहा है तो एक घंटा में कितना खाली कर रहा होगा, 2 यूनिट, यानी यहां से निकल के आ गया बी का इफिशियंसी माइनस का 2 यूनिट। बी का इफिशियंसी कितना निकल के आ गया, माइनस का 2 यूनिट। अब हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है हमसे क्या पूछ रहा है कि अगर दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। अब देखिए ए जो है एक घंटा में 3 यूनिट पानी भर रहा है और बी क्या कर रहा है, एक घंटा में 2 यूनिट पानी खाली कर रहा है। यानी ए प्लस बी को अगर साथ में खोल दिया जाए, ए प्लस बी को साथ में खोल दिया जाए तो ए जो है टंकी के अंदर 3 यूनिट पानी भरेगा और बी उसमें से क्या करेगा, 2 यूनिट पानी खाली करेगा। यानी एक घंटा में टंकी के अंदर पानी कितना जाएगा, 1 यूनिट पानी जाएगा। और टंकी की धारिता कितना है, 30 यूनिट। 30 यूनिट टंकी की धारिता है और एक घंटा में 1 यूनिट पानी अगर अंदर जा रहा है दोनों पाइप के साथ खोलने पे, तो टंकी भरने में कितना समय लग जाएगा, 30 घंटा का। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, 30 घंटा। यानी दोनों पाइप एक साथ काम करेंगे तो कितना समय लगेगा टंकी को भरने में, 30 घंटा का समय लग जाएगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि एक पाइप किसी टंकी को 10 घंटा में भर सकता है और दूसरा पाइप उस टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है, तो दोनों पाइप एक साथ खोल दिए जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। हमने मान लिया कि जो है पहला पाइप हमने क्या मान लिया कि ए है और दूसरा पाइप क्या है, बी है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है कि ए टंकी को 10 घंटा में भर सकता है और बी उसी टंकी को 15 घंटा में खाली कर सकता है। यानी ए जो है पॉजिटिव वर्क कर रहा है और बी क्या कर रहा है, निगेटिव वर्क कर रहा है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। यानी 10 और 15 का हम एलसीएम निकालेंगे, हमारा एलसीएम कितना निकल के आ गया, 30। यानी हम उस टंकी की धारिता यानी क्षमता मान लेंगे कि टंकी की धारिता कितना है, टंकी की जो धारिता है वो 30 यूनिट है। यानी टंकी के अंदर 30 यूनिट पानी जा सकता है। टंकी की धारिता कितना हो गया, 30 यूनिट। अब देखिए हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ है, यानी पहला पाइप हमने क्या मान लिया कि ए जो है 10 घंटा में टंकी को भर सकता है और दूसरा पाइप यानी हमने मान लिया अब दूसरा पाइप को बी, यानी बी जो है 15 घंटा में टंकी को खाली कर सकता है। अब देखिए ए जो है 10 घंटा में 30 यूनिट पानी भर सकता है तो एक घंटा में कितना भरेगा, एक घंटा में 3 यूनिट भर पाएगा। यानी यहां से हमारा पाइप ए का क्षमता निकल के आ गया कितना, 3 यूनिट। अब देखिए पाइप बी जो है 15 घंटा में 30 यूनिट पानी खाली कर रहा है तो एक घंटा में कितना खाली कर रहा होगा, 2 यूनिट। यानी पाइप बी का हमारा इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, 2 यूनिट। और पाइप बी जो है निगेटिव काम कर रहा है, यानी टंकी से पानी को बाहर कर रहा है, यानी हम इसके सामने क्या लगाएंगे, निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा था कि अगर दोनों पाइप एक साथ खोल दिया जाए, यानी पाइप ए को और पाइप बी को अगर दोनों को साथ में खोल दिया जाए तो टंकी कितने देर में भरेगी। अब देखिए पाइप जो ए जो है एक घंटा में 3 यूनिट पानी भर रहा है और पाइप बी क्या कर रहा है, टंकी से एक घंटा में 2 यूनिट पानी को बाहर कर रहा है। यानी अगर दोनों एक साथ काम करेंगे तो एक घंटा में टंकी के अंदर कितना पानी रहेगा, यानी ए ने 3 यूनिट पानी भरा, उसमें से बी क्या किया, एक घंटा में 2 यूनिट पानी बाहर कर दिया, यानी टंकी के अंदर पानी कितना बचा, 1 यूनिट। यानी पूरे एक घंटा में टंकी के अंदर 1 यूनिट पानी आ रहा है। तो 30 यूनिट पानी आने में, यानी 30 यूनिट पानी भरने में टंकी में कितना समय लग जाएगा, यानी हम इस 30 में 1 से भाग देंगे, हमारा कितना निकल के आ गया, 30 घंटा। यानी दोनों पाइप अगर एक साथ काम करेगा तो टंकी में पानी भरने में कितना समय लग जाएगा, 30 घंटा का समय लग जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, क्वेश्चन दिया कि एक पाइप किसी टंकी को 20 मिनट में भर सकता है तथा दूसरा पाइप उसी टंकी को 30 मिनट में खाली कर सकता है। अगर इनको बारी बारी चलाया जाए तो टंकी कितने देर में भर जाएगी। देखिए अगर हमें ऐसा क्वेश्चन टाइम एंड वर्क में दिया होता था तो हमें वहां ये चीज दिया होता था कि पहले काम का शुरुआत कौन कर रहा है, लेकिन हमें यहाँ नहीं दिया हुआ है। यानी पहले ए पाइप काम कर रहा है कि पहले बी पाइप काम कर रहा है, यहाँ हमें ये चीज़ मेंशन नहीं है। लेकिन हम ये मान के चलेंगे हमेशा कि जो पाइप भरने का काम कर रहा है, जो पाइप भरने का काम कर रहा है वही काम का शुरुआत करेगा, क्योंकि टंकी तो खाली है, टंकी के अंदर अगर पानी भरा जाएगा तभी तो टंकी से जो खाली करने वाला पाइप है वो पानी खाली करेगा। यानी हम ये मान के चलेंगे हमेशा कि जो भरने का काम कर रहा है, जो पाइप भरने का काम कर रहा है वही काम का शुरुआत करेगा।
तो देखिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो हमारा समय दिया हुआ है, समय क्या दिया हुआ है कि पाइप ए जो है, हमने पहले पाइप को मान लिया कि पाइप ए 20 मिनट में भर रहा है और दूसरा पाइप जो है यानी पाइप बी 30 मिनट में खाली कर रहा है। यानी हम इस समय का 20 मिनट और 30 मिनट का सबसे पहले एलसीएम निकालेंगे। देखिए 20 और 30 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 20 और 30 का हमारा एलसीएम कितना हो जाएगा, 20 और 30 का एलसीएम हमारा निकल के आ गया 60। यानी हम इस टंकी की धारिता मान लेंगे कि 60 यूनिट है। टंकी की धारिता कितना है, 60 यूनिट है। अब देखिए 60 यूनिट धारिता वाले टंकी को जब ए भर रहा है, यानी पहला पाइप को हमने ए मान लिया, ए भर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 20 मिनट का समय ले रहा है। और जब बी, बी जो है यानी दूसरा पाइप इस 60 यूनिट धारिता वाले टंकी से पानी खाली कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, कितना समय ले रहा है, 30 मिनट का समय ले रहा है। अब देखिए ए जो है 20 मिनट में अगर 60 यूनिट पानी भर रहा है तो एक मिनट में कितना पानी भर रहा होगा, एक मिनट में 3 यूनिट पानी भर रहा होगा। और बी जो है अगर 30 मिनट में 60 यूनिट पानी अगर खाली कर रहा है तो एक मिनट में कितना खाली कर रहा होगा, 2 यूनिट। देखिए बी वाला पाइप निगेटिव काम कर रहा है तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगा लेंगे। अब देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि अगर दोनों पाइप बारी बारी से काम करे, दोनों पाइप बारी बारी से काम करे तो टंकी कितने देर में भरेगी। तो यहां तो पहले जो काम का शुरुआत करेगा भरने वाला पाइप, उसके बाद ही तो खाली करने वाला पाइप काम करेगा, क्योंकि टंकी तो खाली है, पहले पानी भरा जाएगा तभी तो टंकी से पानी खाली किया जा सकता है। यानी काम का शुरुआत कौन करेगा, ए करेगा। यानी पहले ए पाइप जो है एक मिनट में, एक मिनट में कितना पानी भर पाएगा, 3 यूनिट। एक मिनट में कितना पानी भर पाएगा, 3 यूनिट। उसके बाद दूसरा पाइप यानी पाइप बी एक मिनट में, एक मिनट में कितना पानी खाली कर पाएगा, 2 यूनिट। 2 यूनिट पानी खाली कर पाएगा। देखिए 2 मिनट में कितना पानी भरा जाएगा टंकी के अंदर, 2 मिनट में, यानी 2 मिनट में टंकी के अंदर कितना पानी भरा जाएगा, 1 यूनिट। क्योंकि ये ए जो है 3 यूनिट पानी भर रहा है, उसमें से अगले मिनट बी क्या कर रहा है, 2 यूनिट पानी खाली कर दिया। यानी पूरे 2 मिनट में टंकी के अंदर पानी कितना बचा, 1 यूनिट। अब देखिए हमें पानी कितना भरना है, 60 यूनिट भरना है। तो जब लास्ट में, जब अंतिम बार ए आया होगा यानी पाइप ए आया होगा तो 3 यूनिट पानी भरा होगा, उसके बाद टंकी पूरा फुल हो गया होगा। यानी हम इस 3 यूनिट को पहले 60 में से माइनस कर लेंगे, यानी पहले हमें ए और बी से सत्तावन यूनिट काम कराना है। हमें कितना काम कराना है, सत्तावन यूनिट। अब देखिए 1 यूनिट पानी भरने में कितना समय लग रहा है, 2 मिनट का समय लग रहा है। तो सत्तावन यूनिट पानी भरने में कितना समय लग जाएगा, यानी हम सत्तावन में 2 से गुणा करेंगे, सत्तावन में 2 से गुणा करेंगे, ये कितना हो जाएगा, 114 मिनट।
कितना समय लग गया? 114 मिनट का। अब देखिए, जब संतावन यूनिट पानी भर गया, उसके बाद कौन काम पे आएगा? पहला पाइप, यानी पहला पाइप आएगा और तीन यूनिट पानी भरेगा, एक मिनट का समय लेगा, तीन यूनिट पानी भरेगा। ये कौन सा पाइप है? पाइप ए है। अब देखिए टोटल जो है कितना पानी भर गया टंकी के अंदर? 60 यूनिट पानी भर गया और समय कितना लग गया? 114 मिनट पहले लगा है, एक मिनट और, यानी 115 मिनट में, 115 मिनट में टंकी पूरी भर जाएगी। अगर दोनों बारी बारी से काम करेंगे तो 115 मिनट में टंकी भर जाएगी। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ था? देखिए, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ था कि एक पाइप किसी टंकी को 20 मिनट में भर सकता है तथा दूसरा पाइप उसी टंकी को 30 मिनट में खाली कर सकता है। अगर इनको बारी बारी चलाया जाए तो टंकी कितने देर में भर जाएगी? देखिए, हमें अगर ऐसा क्वेश्चन टाइम एंड वर्क के अंदर दिया होता था तो वहां हमें लिखा हुआ रहता था क्वेश्चन में साफ साफ कि काम का शुरुआत कौन कर रहा है, लेकिन हमें यहाँ नहीं लिखा हुआ है। लेकिन हम ये मान के चलेंगे कि जो पाइप भरने का काम कर रहा है, जो पाइप भरने का काम कर रहा है वही पहले काम का शुरुआत करेगा, क्योंकि टंकी तो खाली है, पहले उसमें पानी भरा जाएगा तभी तो टंकी से पानी खाली किया जाएगा। यानी जो भरने वाला पाइप होगा काम का शुरुआत वही करेगा। तो देखिए यहाँ जो पहला पाइप है वो भरने का काम कर रहा है और दूसरा पाइप क्या कर रहा है, खाली करने का काम कर रहा है। यानी हम ये मान के चलेंगे कि काम का शुरुआत कौन कर रहा है, पहला पाइप कर रहा है। अब हमने मान लिया पहला पाइप को ए और दूसरा पाइप को बी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है, जो हमारा समय दिया हुआ है, हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। हमारा समय क्या दिया, 20 मिनट और 30 मिनट, यानी 20 और 30 का एलसीएम कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। यानी हम इस टंकी की धारिता मान लेंगे 60 यूनिट। अब देखिए 60 यूनिट टंकी की धारिता है और हमने पहले पाइप को ए मान लिया। ए जो है पानी अगर भर रहा है 60 यूनिट तो कितना समय ले रहा है, 20 मिनट का। और 60 यूनिट पानी अगर बी खाली कर रहा है तो कितना समय ले रहा है, 30 मिनट का। बी जो है निगेटिव वर्क कर रहा है तो हम इसके सामने निगेटिव का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए ए जो है 20 मिनट में अगर 60 यूनिट पानी भर रहा है तो एक मिनट में कितना भर रहा होगा, 3 यूनिट। यानी यहां से निकल के आ गया ए का इफिशियंसी क्या है, 3 यूनिट है। और बी जो है अगर 30 मिनट में 60 यूनिट पानी बाहर कर रहा है तो एक मिनट में कितना कर रहा होगा, 2 यूनिट। यानी बी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया, 2 यूनिट। और बी क्या कर रहा है, माइनस वर्क कर रहा है, यानी हम इसके सामने माइनस का सिंबल लगाएंगे। अब देखिए हमसे क्वेश्चन में बोला जा रहा था दोनों बारी बारी से काम करें, तो काम का शुरुआत तो पहले ए करेगा क्योंकि ए भरने का काम कर रहा है, बी जो है खाली करने का काम कर रहा है। तो हम हमेशा से काम का शुरुआत किससे कराएंगे, जो पाइप भरने का काम करेगा। यानी ए जो है एक मिनट में पहले टंकी के अंदर 3 यूनिट पानी भरेगा, उसके अगले मिनट बी आएगा, बी जो है एक मिनट में 2 यूनिट पानी खाली कर देगा। पूरे 2 मिनट का समय चला गया और टंकी के अंदर पानी कितना बचा, 1 यूनिट का।
दो मिनट में टंकी के अंदर कितना पानी आ रहा है? एक यूनिट आ रहा है। हमें टंकी के अंदर पानी कितना भरना है? साठ यूनिट पानी भरना है। देखिए, जब अंतिम तीन यूनिट काम बाकी बाकी होगा, जब अंतिम टाइम ए आया होगा तो ए टंकी में तीन यूनिट पानी भरा होगा और टंकी फुल हो गया होगा। तो हमसे केवल तो यही पूछ रहा था कि टंकी कितना देर में भरेगा। तो हम इस साठ यूनिट में से सबसे पहले क्या करेंगे, तीन यूनिट पानी को माइनस कर लेंगे। यानी हमें सबसे पहले दोनों से करवाना है संतावन यूनिट पानी भरने का काम। अब देखिए, एक यूनिट पानी भरने में दो मिनट का समय लग रहा है तो संतावन यूनिट पानी भरने में कितना समय लग जाएगा? यानी हम संतावन का दोगुना कर देंगे, कितना हो गया? 114 मिनट। अब देखिए, संतावन यूनिट पानी भर गया, उसके बाद आएगा ए पानी भरने के लिए। ए पानी भरने के लिए आएगा, तीन यूनिट पानी भरेगा एक मिनट में, कितना पानी भर जाएगा? टोटल हमारा पानी हो गया साठ साठ यूनिट, और समय कितना लग गया? एक सौ पंद्रह यूनिट, पंद्रह मिनट। यानी पूरे टंकी को भरने में अगर दोनों बारी बारी से काम कर रहे हैं तो कितना समय लग रहा है? 115 मिनट का समय लग रहा है। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन दिया कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है, जबकि बी उसी टंकी को 15 घंटा में भर सकता है। सी टंकी से पानी 7.5 लीटर प्रति मिनट की दर से खाली करता है। यदि तीनों पाइप एक साथ काम करे तो 10 घंटा में टंकी भर जाती है, तो टंकी की धारिता कितनी है? हमें क्या निकालना है? टंकी की धारिता निकालना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है कि पहला पाइप यानी ए जो है 12 घंटा में टंकी को भर रहा है, बी जो है 15 घंटा में भर रहा है, और A plus B plus C जो है मिलके अगर तीनों कर रहे हैं काम को तो 10 घंटा में टंकी भर जाती है। तो जो हमारा सबसे पहले समय दिया हुआ है, हम उस समय का एलसीएम निकालेंगे। यानी हम समय का एलसीएम निकालेंगे। सबसे पहले समय हमारा दिया हुआ है बारह घंटा, पंद्रह घंटा, और तीसरा समय क्या है? दस घंटा। यानी बारह, पंद्रह और दस का एलसीएम कितना हो जाएगा? बारह, पंद्रह और दस का एलसीएम हो जाएगा साठ। यानी हम टंकी की जो धारिता है वो क्या मान लेंगे? साठ एक्स मान लेंगे। टंकी की जो धारिता है वो कितना है? साठ एक्स लीटर है। हमने टंकी की धारिता मान लिया कि साठ एक्स लीटर है। अब देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि पाइप ए, हमें क्वेश्चन में दिया कि पाइप ए अगर टंकी को भरता है तो बारह घंटा का समय ले रहा है, पाइप बी अगर टंकी को भरता है तो कितना समय ले रहा है? पंद्रह घंटा का। और तीनों पाइप अगर एक साथ खोले जा रहे हैं, यानी A plus B plus C, अगर तीनों पाइप एक साथ खोले जा रहे हैं तो टंकी कितने देर में भर रही है? दस घंटा में भर रही है। तो हम सबसे पहले ए बी और A plus B plus C का इफिशियंसी निकालेंगे। देखिए ए जो है बारह घंटा में अगर साठ एक्स पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा? एक घंटा में पांच एक्स पानी भर रहा होगा टंकी के अंदर।
एक घंटा में कितना भर रहा होगा? पांच एक्स पानी भर रहा होगा। अब देखिए बी जो है, बी पंद्रह घंटा में अगर साठ एक्स पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा? एक घंटा में चार एक्स पानी भर रहा होगा। एक घंटा में कितना भर रहा होगा? चार एक्स पानी भर रहा होगा। अब देखिए A plus B plus C जो है दस घंटा में अगर साठ एक्स पानी भर रहे हैं तो एक घंटा में कितना भर पा रहे होंगे? एक घंटा में कितना भर पा रहे होंगे? छह एक्स। एक घंटा में कितना भर पा रहे होंगे? छह एक्स। अब देखिए ए जो है एक घंटा में पांच एक्स पानी भर रहा है, बी जो है एक घंटा में कितना पानी भर रहा है? बी जो है एक घंटा में चार एक्स पानी भर रहा है, बी एक घंटा में चार एक्स पानी भर रहा है और A plus B plus C जो है एक घंटा में कितना पानी भर रहे हैं? एक घंटा में छः एक्स पानी भर रहे हैं। यानी ए अकेले पाँच एक्स पानी भर सकता था, बी अकेले चार एक्स पानी भर सकता, और तीनों मिलके जब काम कर रहे हैं तो पानी कितना भरा जा रहा है टंकी में? छः एक्स भरा जा रहा है एक घंटा में। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि ए पाँच एक्स भर रहा होगा, बी चार एक्स, यानी टोटल नौ एक्स हुआ, और सी जो है उस नौ एक्स में से तीन एक्स पानी खाली कर रहा होगा। यानी यहां से हमारा सी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया? सी का जो इफिशियंसी निकल के आ गया कितना निकल के आ गया? Three x. सी का इफिशियंसी क्या निकल के आ गया? Three x. अब देखिए हमें क्वेश्चन में एक और चीज दिया हुआ था कि सी टंकी से पानी 7.5 लीटर प्रति मिनट के दर से बाहर कर रहा है। सी जो है टंकी से जो पानी बाहर कर रहा है कितना बाहर कर रहा है? 7.5 लीटर प्रति मिनट। देखिए एक मिनट में सी जो है एक मिनट में एक मिनट में कितना पानी बाहर कर रहा है? 7.5 लीटर। तो 60 मिनट में कितना बाहर कर रहा होगा? 60 मिनट में कितना बाहर करेगा? हम 60 से गुना करेंगे, ये पॉइंट हट जाएगा, उसके बाद हम 6 से गुना कर लेते हैं, इसमें छः पच्चीस तीस के जीरो, हाथ में तीन, बयालीस तीन पैंतालीस, यानी 450 लीटर। एक घंटा में टंकी के अंदर कितना पानी भर जाता, आ, पानी बाहर निकल जाता? 450 लीटर। अब देखिए यहां हमारा क्या निकल के आया कि सी जो है एक एक घंटे में एक घंटे में 450 लीटर पानी बाहर कर रहा है, और यहां हमारा क्या निकल के आ रहा है सी का इफिशियंसी कि सी जो है एक घंटे में थ्री एक्स पानी बाहर कर रहा है। यानी इसका मतलब हमारा ये निकल के आ गया कि थ्री एक्स किसके बराबर है? 450 लीटर के बराबर। थ्री एक्स किसके बराबर है? 450 लीटर के बराबर। तो हमसे क्या पूछ रहा था? हमसे पूछ रहा था टंकी की धारिता। हमने यहां टंकी की धारिता क्या मान के रखा है? साठ एक्स। यानी अगर थ्री एक्स चार सौ पचास लीटर के बराबर है तो हमारा साठ एक्स किसके बराबर हो जाएगा?
साठ एक्स किसके बराबर हो जाएगा? हम अगर तीन में बीस से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा? साठ आ जाएगा। यानी हम 450 में अगर 20 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा? यानी 45 दूना नब्बे पे डबल ज़ीरो। यानी हमारा जो है टंकी की धारिता क्या निकल के आ गया? टंकी की धारिता जो है 9000 लीटर निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या होगा? 9000 लीटर। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है? क्वेश्चन में दिया हुआ कि पाइप ए किसी टंकी को 12 घंटा में भर सकता है, जबकि बी उसी टंकी को 15 घंटा में भर सकता है। सी टंकी से पानी 7.5 लीटर प्रति मिनट की दर से खाली करता है। यदि तीनों पाइप एक साथ काम करे तो 10 घंटे में टंकी भर जाती है। तो टंकी की धारिता कितनी है? हमें क्या निकालना है? टंकी की धारिता निकालना है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जो हमारा समय दिया हुआ है कि ए अकेले 12 घंटा में भर रहे हैं, बी अकेले 15 घंटा में भर रहे हैं और A plus B plus C मिलके अगर भर रहे हैं तो 10 घंटा का समय लग रहा है। तो जो हमारा समय दिया हुआ है, हम सबसे पहले क्या करेंगे, उस समय का एलसीएम निकालेंगे। यानी 12, 15 और 10 का एलसीएम हमारा कितना निकल के आ गया? 60 निकल के आ गया। अब हम टंकी की धारिता मान लेंगे कि टंकी की जो धारिता है वो 60 एक्स लीटर है। टंकी की धारिता कितना है? 60 एक्स लीटर। अगर 60 एक्स लीटर पानी ए को भरना है तो कितना समय लग रहा है? 12 घंटा का। 60 एक्स लीटर पानी अगर बी को भरना है तो कितना समय लग रहा है? 15 घंटा का। और 60 एक्स लीटर पानी अगर A plus B plus C को भरना है तो कितना समय लग रहा है? 10 घंटा का। देखिए ए जो है 12 घंटा में अगर 60 एक्स लीटर पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा? पांच एक्स लीटर। बी जो है 15 घंटा में अगर 60 एक्स लीटर पानी भर रहा है तो एक घंटा में कितना भर रहा होगा? चार एक्स लीटर। और A plus B plus C जो है 10 घंटा में अगर 60 एक्स लीटर पानी भर रहे हैं तो एक घंटा में कितना भर रहे होंगे? छह एक्स लीटर। अब यहां से हमारा ए का, बी का और A plus B plus C का इफिशियंसी निकल के आ गया कि ए जो है एक घंटा में पांच लीटर पानी भर रहा है, बी जो है एक घंटा में चार लीटर पानी भर रहा है और A plus B plus C जो है एक घंटा में छह लीटर टंकी के अंदर छह एक्स लीटर पानी भर रहे हैं। अब देखिए ए और बी का ही अगर हम मिलाएं तो कितना हो जाएगा? ए अकेले पांच लीटर एक्स, पांच एक्स लीटर पानी भर रहा है और बी अकेले चार एक्स लीटर पानी भर रहा है। यानी अगर ए प्लस बी का ही हम मिलाएं तो कितना हो जाएगा? नौ एक्स लीटर हो जाएगा। और यहां देखिए A plus B plus C का अगर हम मिला रहे हैं तो कितना निकल के आया? छह एक्स लीटर। यानी इसका मतलब ये हमें पता चला कि सी जो है एक घंटे में कितना पानी खाली कर रहा है? सी जो है एक घंटे में थ्री एक्स लीटर पानी खाली कर रहा है। सी एक घंटे में थ्री एक्स लीटर पानी खाली कर रहा है। लेकिन हमें क्वेश्चन में क्या दिया है कि सी जो है प्रति मिनट 7.5 लीटर के दर से पानी खाली कर रहा है, यानी सी एक मिनट में साढ़े सात लीटर पानी खाली कर रहा है। तो हम सबसे पहले निकालेंगे कि सी एक घंटे में कितना पानी खाली करेगा। अगर एक मिनट में साढ़े सात लीटर पानी निकाल रहा है तो एक घंटे में कितना निकाल पाएगा?
साढ़े चार सौ लीटर। सी जो है एक घंटे में साढ़े चार सौ लीटर पानी निकाल पाएगा। और यहाँ हमारा क्या निकल के आया है, अगर हम साठ एक्स लीटर धारिता मान के रखें तो हमारा निकल के आया कि सी जो है एक घंटा में थ्री एक्स लीटर पानी निकाल रहा है। यानी यहाँ से हमारा ये निकल के आया कि थ्री एक्स लीटर किसके बराबर हो जाएगा, 450 लीटर के बराबर। तो हमें क्या निकालना था, टंकी की धारिता। टंकी की धारिता कितना है, साठ एक्स, यानी साठ एक्स किसके बराबर हो जाएगा, साठ एक्स लीटर किसके बराबर हो जाएगा। अगर हम इस तीन एक्स में बीस से गुना करेंगे तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, साठ एक्स लीटर। तो हम 450 में अगर 20 से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, 9000 लीटर। यानी टंकी की धारिता हमारा क्या निकल के आ गया, 9000 लीटर। हमारा आंसर कितना होगा, 9000 लीटर होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।